बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. तो आज Madiha Rani आपके लिए लेके आई है बहुत ही उम्दा recipe, how to make desi ghee from butter. तो Butter से desi ghee कैसे बनाते हैं, तो चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे कोई बड़ा खुला बर्तन चाहिए और ये मैंने एक पैकेट लिया है, 600 ग्राम इसमें Butter है। तो इस Butter को मैं छोटे-छोटे पीसेस में कट करके इस कढ़ाई में डाल दूँगी। छोटे पीसेस कट करने का मकसद यह है कि जल्दी मेल्ट हो जाएगा। पूरा अगर पीस हम डालेंगे तो वो Butter उसमें बर्न होने का भी अंदेशा है। तो ये मैं हाई फ्लेम पे इसको मैं मेल्ट करूँगी। जब तक Butter अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता, स्पून की हेल्प से इसको मिक्स करते जाएंगे ताकि ये Butter नीचे ना लगे और ये बर्न ना हो जाए, तो जल ना जाए ये Butter हमारा। तो इसको अच्छे से स्पून की हेल्प से बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लें। तो ये देखें जी, Butter अच्छे से मेल्ट हो चुका है। जब भी अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद हमने इसमें स्पून नहीं घुमाना, तो स्पून हमने इसमें साइड पे कर लेंगे और बस मीडियम फ्लेम यहाँ पे मैंने की हुई है और मीडियम फ्लेम पे मैं इसको कुक करूँगी। तो आप देख सकती हैं कि यहाँ पे ना आपको एक आवाज़ आ रही है, इसकी बहुत प्यारी सी आवाज़ आ रही है यहाँ पे। वो आवाज़ है कि ये प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो गया, Butter जो मेल्ट होने के बाद ghee बनने का प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो गया। इसमें जो मिल्क होता है, मिल्क के जो पार्टिकल्स हैं वो कुक हो रहे हैं अच्छे से। तो जब वो अच्छे से कुक हो जाएंगे तो ऑटोमेटिकली ये आवाज़ आना बंद हो जाएगी इसमें से, और इसका मतलब कि हमारा ghee फिर अच्छे से रेडी है। तो ये आप देख सकते हैं कि फ्लेम मैंने उतना ही रखा हुआ है जितना मेरा पहले था। मीडियम फ्लेम पे मैं इसको कुक कर रही हूँ, लेकिन आवाज़ जैसी स्टार्ट में थी वैसी अब नहीं रही। तो इसका ये मतलब है कि हमारा ghee बनके रेडी है। तो ये देख सकते हैं आप, माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है, बहुत ही प्यारा ghee बनता है। अब यहाँ पे परदेस में रह के अम्मियाँ तो हर वक्त साथ नहीं होती, तो पाकिस्तान में तो माएँ घर में जब दूध आता है उसकी भलाई से और मक्खन बनाती हैं और हमें desi ghee बना के देती हैं। तो यहाँ पे तो ना वो मक्खन है ना वो desi ghee है, तो हमने ये बाज़ार से मक्खन लिया और इसका desi ghee मैंने बना लिया। बहुत मज़े का बनता है, बहुत अच्छा बनता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये किसी कंटेनर में साफ़ सुथरा, गीला ना हो कंटेनर, इसको ड्राई करें अच्छे से और ये स्टेनर की हेल्प से इसमें हम इसको डाल देंगे। रूम टेम्परेचर पे मैंने इसको नॉर्मल ठंडा किया है। तो ये देखें जी, ये जितने मिल्क के पार्टिकल्स थे वो सारे नीचे बैठ गए थे। तो ये हमारा ghee बनके बहुत उम्दा सा रेडी हो गया माशाल्लाह माशाल्लाह। ये आप भी बना सकते हैं।
तो ये देखें जी, अब इसको मैं ठंडा करूँगी बहुत अच्छे से। अभी भी नॉर्मल है, लेकिन इसको बिल्कुल जब ठंडा हो जाएगा, कोल्ड हो जाएगा, तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये इसका कलर कितना, अभी भी कितना शानदार कलर इसका आया है। लेकिन इसके बाद दो घंटे के बाद जब बिल्कुल ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गया है तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि ये इसका किस कैसा कलर है। तो ये देखें जी, ओरिजिनल desi ghee बन के रेडी है माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही मज़े का बनता है। वीडियो अच्छी लगे तो थम्स अप करें, वीडियो को लाइक कर दिया करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है व्यूअर्स, और चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो इंशाअल्लाह किसी अच्छी यमी और हेल्दी रेसिपी के साथ फिर मिलूँगी। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें और ऐसे ही मज़े का desi ghee यहाँ पे परदेसी बहन भाई बना के एंजॉय करें। तो मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।